जय Shri Krishna, गिरिराज धरण की जय। चौरासी Vaishnav Varta की उनतीसवीं वार्ता में आनंद के साथ में कृपा से प्रवेश करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं स्मरण के आनंद के साथ में अनुग्रह के आंगन में। अब श्री आचार्य जी महाप्रभु के सेवक पद्मा रावल सांचोरा ब्राह्मण उज्जैन के तिनकी वार्ता को भाव कहते हैं। वार्ता प्रसंग एक। एक सेवक भय सो प्रकार तो ऊपर कही आए गोपाल दास की वार्ता में। पाछे श्री आचार्य जी उज्जैन पधारे, तब पद्मा रावल के घर उतरे। पद्मा रावल की स्त्री को नाम निवेदन कराए। पाछे पद्मा रावल सो कहें, कहूं ते भगवत स्वरूप ले आओ। सो पद्मा रावल की ज्ञाति में एक सांचोरा के घर भगवत स्वरूप हतो अष्टभुजा जी। सो पद्मा रावल कहें, ये ठाकुर हमको देव। तब उन कहियो ले जाओ, हम सो बनन नहीं, दो बेर नहायो नहीं जात। <laughs> तब पद्मा रावल श्री ठाकुर जी को ले आए। तब श्री आचार्य जी पंचामृत स्नान कराए, पाट बैठारी पद्मा रावल के माथे पधराए। तब मावजी पटेल और बिरजो ने विनती करी, महाराज हमारे माथे पधराओ तो हम सेवा करें। तब श्री आचार्य जी ने कही, तुम्हारे माथे श्री गुसाई जी सेवा पधरावेंगे। भाव प्रकाश कहते हैं, हम शरण तुमको ले अपने किए, परंतु सगरो मनोरथ श्री गुसाई जी द्वारा सिद्ध होएगो। तब मावजी पटेल और बिरजो दंडवत करी, भेंट धरी घर गए। तो पद्मा रावल ने विनती करी, महाराज अधिराज मैं तो मूर्ख हूं, कुछ पढ़ियो नहीं, कुछ समझत नहीं, और यहाँ हमारे जाति के ब्राह्मण करो जड़ स्मार्थ है, सो मोको दुख देत है, जो तू कहा समुजी के सेवक भयो। तब श्री आचार्य जी अपने चरणारविंद को प्रसादी चंदन और चरणामृत पद्मा रावल को दिए। सो मुख में मेलते ही सगरे वेद पुराण शास्त्रों को ज्ञान बह गयो। सो बड़े बड़े पंडित सबन को प्रति उत्तर दे माथो नीचो करी सगरे हारी के उठी जाते। भाव प्रकाश। और श्री आचार्य जी ने प्रसादी चंदन और चरणामृत दिए। सो दो देवे को अभिप्राय यह है, जो चंदन के लिए तय सगरो ज्ञान होई, उच्छलित रस वह जाए तो कहूं शरीर छूटी जाए अथवा सबके आगे लीला की वार्ता करें, बिना कहे रहियो न जाई। तब चरणामृत तय शरीर दृढ़ वह जाई, भक्ति दृढ़ रस उच्छलित होई बाहर न जाई, हृदय में स्थिर होए रहे, ताते प्रसादी चंदन और चरणामृत दिए। वार्ता प्रसंग दो। सो एक समय पद्मा रावल ने सैया नई बनवाई। तब श्री ठाकुर जी पद्मा रावल सो कहे, सैया छोटी है, मौसम पौड़ियो नहीं जात। तो पद्मा रावल प्रसन्न हुई, बड़ी सैया बनवाए। तब श्री ठाकुर जी सुख सो पौड़न लागे, या प्रकार सानुभावता जनावन लागे। और एक दिन पद्मा रावल की स्त्री ने खीर ताती समर्पी।
पाछे भोग सराय आरती करी, ताई समय श्री आचार्य जी महाप्रभु पधारे। तब श्री ठाकुर जी ने श्री आचार्य जी को अपने हस्त और ओष्ठ दिखाए, जो पद्मा रावल की स्त्री ने ताती खीर समर्पी, सो मेरे हस्त और ओष्ठ आरक्त भये हैं। या प्रकार श्री आचार्य जी सो कहें, पद्मा रावल की स्त्री सो न कहें। भाव प्रकाश काहे थे स्त्री साधारण Vaishnav है, सो उद्धार होएगो सरन के प्रताप ते, परंतु लीला संबंधी नहीं है। तब श्री आचार्य जी पद्मा रावल और पद्मा रावल की स्त्री सो कहे, तुम श्री ठाकुर जी को ताती खीर क्यों समर्पे? श्री ठाकुर जी के हस्त और होश लाल भये हैं, खीर ताती लागी ताते। तब पद्मा रावल ने कही, महाराज हम कहा जाने जो ताती सामग्री आच्छी ताते समर्पे। तब श्री आचार्य जी ने कही, और सामग्री ताती दरिए ताकी चिंता नहीं, परंतु खीर ताती नहीं दरिए, अंगूरी डारिए सुहाए तब भोग धरिए। तब पद्मा रावल ने कही, महाराज खीर ताती हती तो श्री ठाकुर जी शीतल क्यों न होन देती, ताती क्यों अरोगे? तब श्री आचार्य जी कहे, श्री ठाकुर जी बालक हैं, सो बालक को खीर बहुत प्रिय है, ताते पहले खीर में हाथ डारे है और सामग्री ताते हुई तो पीछे रोगे, खीर पहले अरोगे, ताते खीर ताती न दरिए। भाव प्रकाश या प्रकार श्री आचार्य जी पद्मा रावल को और उनकी स्त्री को समझाए, बालक को नाम लें परंतु भीतर को खीर को स्वरूप नहीं कहे। कहते हैं स्त्री लीला संबंधी नहीं है और पद्मा रावल द्वारका की राजलीला संबंधी है, ताते पद्मा रावल को श्री ठाकुर जी अनुभव जताए, परंतु भक्त ब्रज भक्तन की लीला को अनुभव नहीं है। ताते खीर स्वामी जी के भाव की सामग्री है, ताते श्री ठाकुर जी को बहुत प्रिय है, सो खीर को भाव नारायण दास ब्रह्मचारी की वार्ता में कहे हैं ऊपर। ताते खीर देख के श्री ठाकुर जी को धीरज छूटी जाते हैं। ताते खीरी सीरी करी के दरिए और जहां ता खीर को सीरी करनी लिखी है और सामग्री को सीरी करना कहू कहे नहीं। जैसे श्री आचार्य जी को खीर बहुत प्रिय है, ऐसे श्री गुसाई जी को लाडू बहुत प्रिय है और श्री आचार्य जी को सखड़ी और खीर सीरी कोमल भाव प्रिय, तैसे ही श्री गुसाई जी को नाना प्रकार की अन्न सखड़ी प्रिय। सो प्रभु प्रौढ़ भाव सो अरोगत हैं, परंतु Pushti Marg में Vaishnav को जैसो अधिकार तैसो ही अनुभव है। वार्ता प्रसंग तीन। और एक समय पद्मा रावल श्री रणछोड़ जी के दर्शन को द्वारका जी को चले, तब श्री रणछोड़ जी ने स्वप्न में कहो, जो राजनगर में हमरो एक सेवक है सो ताके घर तुम जायो, सो जहां पाक करियो। तब पद्मा रावल कहो, जो महाराज मैं तो वाको जानत नहीं और बिनु बुलाए कौन के घर जाऊं। तब श्री रणछोड़ जी ने कहो, जो वो आपू ही बुलावन आवे को। पाछे पद्मा रावल राजनगर में आए। भाव प्रकाश। सो यहाँ जो पद्मा रावल श्री रणछोड़ जी की लीला संबंधी है, ताते बेचारे जो कहू ब्रजलीला में मगन होए तो मेरे हाथ सो जाए, ताते कहे हमरो सेवक है ताके घर गया जाइयो। सो पद्मा रावल के मन को भाई, सो जो ब्रजलीला में मगन होते तो ये कहते तुमरो सेवक है, परंतु श्री आचार्य जी को सेवक होई तो मेरी ठीक पर है। सो इनको तो श्री रणछोड़ जी पर भर भाव बहुत है। श्री आचार्य जी को स्वरूप श्री रणछोड़ जी को जानियो, ब्रजलीला संबंधी नहीं जानियो। ताते इनके घर श्री ठाकुर जी हूँ श्री रणछोड़ जी रूप ते सानुभावता जनावत हैं। और पद्मा रावल के बेटा कृष्ण भट्ट होंगे सो श्री गुसाई जी के लीला संबंधी होएंगे। तब कृष्ण भट्ट को श्री ठाकुर जी अनुभव करावेंगे। यहाँ में ये जताए जो जैसो जीव होई तितनो श्री आचार्य जी को जाने, तितनो श्री ठाकुर जी अनुभव जनावे। जो श्री आचार्य जी को साक्षात पुरुषोत्तम जानते तो श्री गोवर्धन धर अनुभव जताते। जो श्री आचार्य जी को पूर्ण पुरुषोत्तम श्री गोवर्धन धर ते अधिक जानते तब ब्रजलीला को अनुभव होता। ये सिद्धांत दिखाए। और श्री रणछोड़ जी रात्रि को अपने सेवक से कहो, काली पद्मा रावल राजनगर ते गा, तेरे गांव में आवेंगे, सो उनको घर लाई के नीति बाकी सो रसोई पाक करवाइयो। तब उस सेवक ने कहो, मैं पद्मा रावल को कैसे जानूंगा? तब श्री रणछोड़ जी ने कही, पद्मा रावल प्रसिद्ध है, तू जानेगो। भाव प्रकाश यहाँ में ये जताए, जो तुम दो मेरे संबंधी हो सो मैं तुम्हारे दो को मिलाप कराई दूंगो। पाछे पद्मा रावल राजनगर में विराजे, जो मैं श्री रणछोड़ जी के सेवक को जानत नहीं ताते एक उपाय करूं। तब संग में विद्यार्थी हतो तासे कहे, जो तू गांव में जाई कोरे अन्न की न्यारी न्यारी भिक्षा पांच सात ठिकानों से मांगी लाओ, सो सबकी न्यारी न्यारी राखियो। तब वो विद्यार्थी गांव में जाई कोरी भिक्षा पांच सात ठिकानों से मांगी ले आयो। तब पद्मा रावल ने वो विद्यार्थी से कही, जो जाकी भिक्षा मांगी लायो है ता ताको अन्न फेरी आओ। तब वो विद्यार्थी अन्न फेरन गयो। तब वो रणछोड़ जी के सेवक ने कही, जो भिक्षा ले गए सो फेरन क्यों आए? तब विद्यार्थी ने कही, जो हमारे स्वामी की जैसी आज्ञा। उन कही ले आओ सो ले गयो। अब उन कही भिक्षा है ताको फेरी आओ सो फेरन आयो। तब उन कही, जो तुम्हारे स्वामी को नाम कहा। तब विद्यार्थी ने कही, जो पद्मा रावल। तब वो भिक्षा फेरी लीनी। पाछे वो विद्यार्थी के संग पद्मा रावल के पास गयो, कहियो रावल जी हमारे घर चलो रसोई करो। तो पद्मा रावल ने कही, मैं तो काऊ के घर जात नहीं। तब वो श्री रणछोड़ जी के सेवक ने कही, जो मौको श्री रणछोड़ जी की आज्ञा है, जो पद्मा रावल को अपने घर रसोई पाक कराइयो, ताते मैं बुलावन आयो हूं। सो मौको आज्ञा करी है सो तुम को आज्ञा करी होगी, तुम तो रणछोड़ जी के कृपा पात्र हो। ताते मौसो कहे, तुम तो श्री रणछोड़ जी के कृपा पात्र हो, ताते मौसो कहे। तो पद्मा रावल बहुत प्रसन्न होई के कहे, जो महू को आज्ञा है श्री रणछोड़ जी की, ताते चलो। तब वाके घर जाई रसोई पाक करी, भोग धरी, महाप्रसाद उस सेवक को धरे। भाव प्रकाश वाके हाथ से याते नहीं लिए जो वो बनिया हतो, ताते दो जन महाप्रसाद लिए, वो विद्यार्थी को महाप्रसाद लिवाए। पाछे रात्रि को वाई के घर रहे। श्री रणछोड़ जी की दो जने वार्ता करी प्रसन्न भये। एक भाव ते दो मिले जहां सुख उपजे। पाछे प्रातः काल पद्मा रावल चलन लागे। तब वो सेवक ने कही, कछु दिन रहो। तब पद्मा रावल कहे, मोसो रहो न जाई, श्री रणछोड़ जी के दर्शन की बहुत आतुरता है। ऐसे कहें तब वो रणछोड़ जी के सेवक ने विदा किए। पद्मा रावल द्वारिका को चले। वार्ता प्रसंग चार। बौरी एक दिन आटो बहुत मिलियो और घी थोरो मिलियो। तो पद्मा रावल ने सगरे चून की रोटी करी, जितनी घी में चुपरी गई तितनी चुपरे, बाकी की बिना चुपरी नीचे धरे, दारी धरी के भोग समर्पे। और ये विनती किए, महाराज चुपरी चुपरी रोटी अरोगियो, बिना चुपरी रोटी रूखी रहन दीजो, मती अरोगियो। तब श्री ठाकुर जी सगरी रोटी अरोगी, रोटी उल्टी पुल्टी दिए, रूखी ऊपर करें, चुपरी नीचे कर दिए। सो जब भोग सराय तब जाने श्री ठाकुर जी सगरी अरोगे। तब श्री ठाकुर जी सो कहे महाराज रूखी रोटी क्यों अरोगे? तब श्री ठाकुर जी ने पद्मा रावल से कही, जो मौको भोग क्यों धरे, जो मेरे आगे भोग धरेगो सो मैं अरोगूंगो। तब प्रसन्न वे महाप्रसाद लेन बैठे। कितनी रोटी वामे ते बांधी राखे, सो वह दिन की रोटी को स्वाद बहुत अलौकिक भयो। सो नित्य रसोई करी भोग धरी महाप्रसाद लेन बैठे, तब वो रोटी में ते एक टुक मिलाई महाप्रसाद लेते। भाव प्रकाश यह प्रकार को महात्म्य हृदय में आयो, सो रोटी की छूती न गिनते, जन्म भर वो रोटी लिए एक दिन को स्मरण प्रभु की दयालुता को स्मरण करन के अर्थ। पाछे श्री रणछोड़ जी सो विदा होई के चले, तब मार्ग में बांसवाड़े आए। तब पद्मा रावल गोपाल दास के घर गए। सो गोपाल दास के घर रात्रि रहे, तहां रसोई करी भोग धरी महाप्रसाद लिए। तब गोपाल दास सो पद्मा रावल ने कही, जो तुम्हारी कृपा ते मौको श्री आचार्य जी के दर्शन भये, साक्षात श्री रणछोड़ जी प्रकट भये हैं, मौको अंगीकार करी कृतार्थ किए। तब गोपाल दास कहे, श्री आचार्य जी ऐसे ही दयाल है। भाव प्रकाश मन में जाने जो ये इतनो ही पात्र है, ताते श्री रणछोड़ जी को भाव भयो, भगवत इच्छा भलो संसार सो छूटी कृतार्थ तो भयो। पांचे प्रातःकाल पद्मा रावल गोपाल दास सो विदा होई उज्जैन आए भगवत सेवा करन लागे। जो ये श्री आचार्य जी के ऐसे कृपा पात्र हैं। गिरिराज धरण की जय। वार्ता 29 संपन्न, वार्ता 30 प्रारंभ। जय श्री कृष्णा। अब श्री आचार्य जी महाप्रभु उनके सेवक पुरुषोत्तम जोशी सांचौरा गुजरात के वासी, तिनकी वार्ता को भाव कहते हैं, भाव प्रकाश। सो पुरुषोत्तम जोशी लीला में विशाखा जी की सखी है, गुण चूड़ा इनको नाम है, और पुरुषोत्तम जोशी की स्त्री गुण चूड़ा की सखी है, सो दुर्वासा इनको नाम है। सो दो गुजरात में न्यारे न्यारे सांचोरा के घर जन्मे। सो पुरुषोत्तम जोशी की विवाह भयो, बरस 17 के पुरुषोत्तम जोशी भये। तब एक समय श्री आचार्य जी गुजरात पधारे। सो पुरुषोत्तम जोशी मध्यान्ह समय एक तालाब पर संध्या करत हते। तब श्री आचार्य जी तालाब पर पधारी के संध्या वंदन करन लागे। सो पुरुषोत्तम जोशी की ओर कृपा करी के दैवी जानी देखे। तब पुरुषोत्तम जोशी श्री आचार्य जी पास आई, नमस्कार करी पूछियो, महाराज ये कर्म मार्ग बड़ो के ज्ञान मार्ग बड़ो? <laughs> तब श्री आचार्य जी कहे, जाके मन में दृढ़ जो जो मार्ग आवे, जामे जाको विश्वास होए, वाके भाए तो वो मार्ग बड़ो। और बड़ो तो भक्ति मार्ग है, जामे जीव कृतार्थ होई, और ज्ञान मार्ग कर्म मार्ग सो कृतार्थ कठिनता सो होई, सो काहू सो निर्वाह होए नहीं, काहे ते कष्ट साध्य है। सो या काल में शरीर के कष्ट करियो न जाई, जो को शरीर को कष्ट सहे तो मन ठिकाने न रहे, ताते भक्ति मार्गी जीव कृतार्थ होई और आश्रय नहीं। तब पुरुषोत्तम जोशी ने कही, जो महाराज भक्ति को स्वरूप कहा, कृपा करके कहिए। तब श्री आचार्य जी कहें, भक्ति को स्वरूप वर्णन करिए तो पार आवे नहीं, परंतु कछुक तो को कहत हो। तब भक्ति वर्धिनी ग्रंथ करी ग्यारह श्लोक पुरुषोत्तम जोशी को सुनाए, सो ये उत्तम अधिकारी है, ताते सगरो बोध वह गयो। तब श्री आचार्य जी को दंडवत करी विनती की, महाराज इतने दिन हम कर्म मार्ग में पची मरे, परंतु कछु हाथ आयो नहीं, वृथा जन्म गंवाए, अब आपू हमको शरणी लीजिए, आज्ञा करो सो हम करें। तब श्री आचार्य जी दृढ़ प्रीति देखी के नाम सुनाई Brahm Sambandh कराए और माथे पर चरण धरे, हृदय पर चरण धरे और कहें जो तोको भक्ति मार्ग स्फुरे गो, दृढ़ एकांगी भक्ति को तू अधिकारी है। तब पुरुषोत्तम जोशी ने विनती करी जो महाराज मेरे घर पधारो, स्त्री को अंगीकार करो। तब श्री आचार्य जी पुरुषोत्तम जोशी के घर पधारी, स्त्री को नाम निवेदन कराए, पाछे आज्ञा दिए जो तुम भगवत सेवा करो। तब पुरुषोत्तम जोशी ने कही, महाराज मेरे घर में श्री ठाकुर जी हैं, सो मर्यादा की रीति पूजा करत था, तो अब आपू जैसे आज्ञा करो तैसे सेवा करो। तब श्री आचार्य जी लाल जी को पंचामृत स्नान कराए, पाट बैठाए, पुरुषोत्तम जोशी के माथे पधराए। माँ बाप तो पहले ही देह छोड़ी हती, सो दो जने प्रीति सो सेवा करन लागे। पांचे श्री आचार्य जी श्री द्वारिका पधारे, सो पुरुषोत्तम जोशी ने बहुत दिन सेवा करी, भगवत भाव में मगन रहते, अव्यावृत हो ही रहे, काहू के आगे अपने हृदय को भाव प्रकट न करते। वार्ता प्रसंग एक। एक समय पुरुषोत्तम जोशी के मन में ये आई जो श्री गोकुल जाए, श्री गुसाई जी का दर्शन करिए। सो लोगन के आगे ज्ञाति में कहें हम काशी हैं आवे, सो बनारस को नाम ले स्त्री संग एक घोड़ा पर श्री ठाकुर जी को पधराए के चले। सो कछुक दिन में उज्जैन आए। तब उज्जैन में पूछे पद्मा रावल के बेटे कहाँ रहते हैं? श्री गुसाई जी के सेवक हैं, इनसो मिलिए। तब लोगन ने कही पद्मा रावल के चार ही बेटा है, तामे तीन बेटा बेले रहते हैं और एक कृष्ण भट्ट न्यारे रहते हैं। तब पुरुषोत्तम जोशी विचार किए, पहले तीनों बेटा के घर चलिए। सो तीनों बेटा पास आए। जब तीनों बेटा मिल के कछु अन्न दियो, तब पुरुषोत्तम जोशी विचार किए जो पद्मा रावल के बेटा ऐसे क्यों बूझिए, ये तो कोरे ब्राह्मण जान पड़े जिनमें प्रीति को एक लक्षण नहीं, परंतु अन्न फेरी दीजिए तो कहेंगे थोरो जानी के फेरे, ताते इनसो बोलनो नहीं। पाछे ये बात कृष्ण भट्ट ने सुनी जो पुरुषोत्तम जोशी आए, तब कृष्ण भट्ट पुरुषोत्तम जोशी को प्रीति सो अपने घर ले गए। सुंदर सामग्री करी श्री ठाकुर जी को भोग धरी, पुरुषोत्तम जोशी को इनकी स्त्री को प्रीति सो महाप्रसाद लिवाए। दिन चारी पांच बिनती करी घर में राखे। तब पुरुषोत्तम जोशी ने कही पद्मा रावल को बेटो खरो ऐसा ही चाहिए, और तीन बेटा तो थोरो सो अन्न दियो जामे भूखे रहे। पांचे पुरुषोत्तम जोशी चरण लागे, तब कृष्ण भट्ट इनके संग चले। सो मजली पर जाई उतरे। सो जब जाने जो कृष्ण भट्ट सोए, तब स्त्री सो कहे कृष्ण भट्ट सोए, तब स्त्री कहे हाँ सोए। तब भगवत वार्ता लीला के भाव स्त्री सो कहे, कृष्ण भट्ट के आगे न कहे, जाने जो जोगता न होई तो कैसे कहिए। ऐसे दो ही चार दिन बीते। तब कृष्ण भट्ट ने मन में जानी जो ये मौसम भगवत वार्ता छिपाई के करत है, मौसम नहीं करत तो मैं इनसो भगवत वार्ता कहाँ हूँ। पांचे प्रातःकाल जब मजली चले तो कृष्ण भट्ट ने पुरुषोत्तम जोशी की बहू सो कहियो जो एक और तुम थामियो हो भगवत वार्ता चलावत हो, तो पुरुषोत्तम जोशी की बहू घोड़ा के पास आए, कृष्ण भट्ट सो कहो जो भालो पाछे एक और कृष्ण भट्ट पकड़ी के ऐसी भगवत वार्ता करी जो पुरुषोत्तम जोशी को देहानुसंधान रह्यो नहीं, रस में मगन रह गए। तब घोड़ा परते उतरन लागे, तब दो औरतें इनको थाम भी लिए। पाछे ऐसे करत जब मंजिल पे आए पहुंचे, तब घोड़ा ऊपर ते उतारन में लागे। तब पुरुषोत्तम जोशी ने कही, अब ही मौको घोड़ा ऊपर ते क्यों उतारत हो, अब ही बैठे हूं। तब स्त्री ने कही, जो मजली आई सवेरे सो चलत पिछलो पहर भयो है। तब पुरुषोत्तम जोशी सावधान होई उतरे, परंतु भगवत वार्ता को आवेश उतरियो नहीं। पाछे कृष्ण भट्ट नो वार्ता करन लागे। रात्रि दिन भगवत लीला रस में मगन रहे। ऐसे नित्य श्री गोकुल आए। तब श्री गुसाई जी को दंडोत करी पुरुषोत्तम जोशी ने कही, महाराज कृष्ण भट्ट पर ऐसी कृपा कहाँ ते वही। तब श्री गुसाई जी श्रीमुख सो कहें, जो कृष्ण भट्ट को चाचा हरिवंश को संग है, ताते ऐसी कृपा है। तब पुरुषोत्तम जोशी को संदेह निवृत्त भयो। तब ते मन खोली के भगवत वार्ता करन लागे। पाछे कछुक दिन श्री गोकुल रही के श्री गुसाई जी सो विदा हुई कृष्ण भट्ट के संग पुरुषोत्तम जोशी स्त्री सहित चले। सो भगवत वार्ता करत कछुक दिन में उज्जैन आए। सो कृष्ण भट्ट ने प्रीति सो चार ही दिन घर में राखे, भगवत वार्ता करी, बहुत प्रसन्न हुए। पाछे पुरुषोत्तम जोशी कृष्ण भट्ट सो विदा हुई गुजरात अपने घर आए, भगवत सेवा करते और भगवत वार्ता करते, लौकिक जानते नहीं। ऐसे भगवदीय पुरुषोत्तम जोशी स्त्री सहित हैं, इनकी वार्ता कहाँ ताई कही है। भाव प्रकाश, इनकी वार्ता में ये सिद्धांत भयो, जो पात्र बिना भगवत वार्ता करनी नाही। गिरिराज धरण की जय, लाडले लाल की जय, कृष्ण गोपाल की जय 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 श्री राधे। उनतीसवें और तीसवें वार्ता के समापन के बाद में जय श्री कृष्णा का अवसर और जय श्री कृष्णा धन्यवाद के साथ।